नमस्कार, मैं हूँ गौरव कुमार। आज है 11 अप्रैल। चलिए जानते हैं देश विदेश की 25 प्रमुख खबरों के बारे में। चीन के वुहान शहर से निकला घातक कोरोना वायरस शुक्रवार की रात 12 बजे तक दुनिया भर में एक लाख से ज़्यादा लोगों को हमेशा के लिए मौत की नींद सुला चुका है। दुनिया के एक सौ तिरानवे देश कोरोना से लड़ाई लड़ रहे हैं। विश्व भर में कोरोना वायरस संक्रमण के शिकार 16 लाख से ज़्यादा मरीज अपना उपचार करवा रहे हैं। वहीं कोरोना वायरस से अब तक एक लाख लोगों की मौत हो चुकी है। Madhya_pradesh की राजधानी भोपाल में कोरोना पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। शुक्रवार को एक ही दिन में 26 नए पॉजिटिव केस आने के बाद राजधानी भोपाल में मरीजों की संख्या 100 पार कर 124 तक पहुंच गई। कोरोना के संक्रमण में जो नए मामले सामने आए हैं उसमें तीन डॉक्टर और उनके परिजन समेत 15 अधिक स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी और कई पुलिसकर्मी भी शामिल हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि LOCKDOWN खत्म होने के बाद ऐसे क्षेत्र जो कि काफ़ी कुछ लोगों की सोच और व्यवहार पर निर्भर है, उसमें सुधार आने में सबसे ज़्यादा वक्त लगेगा, जबकि जिन क्षेत्रों को सरकार ने कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के प्रकोप को रोकने के लिए बंद किया है उसमें सबसे तेज़ी से सुधार आएगा। उन्होंने कहा कि फार्मा, चिकित्सा, स्वास्थ्य उपकरण तथा डिजिटल कंपनियां उन क्षेत्रों में शामिल हैं जिनके कारोबार में कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद उछाल देखा गया। कांग्रेस ने शुक्रवार को कहा कि अमेरिका में एच वन बी वीजा पर काम कर रहे हजारों भारतीय नागरिकों की नौकरियों पर खतरा मंडरा रहा है और ऐसे में उनके हितों की सुरक्षा के लिए प्रधानमंत्री narendra modi को दखल देना चाहिए। पार्टी के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने यह भी कहा कि मोदी सरकार ने पहले मलेरिया की दवा के निर्यात के संदर्भ में india फर्स्ट की नीति पर समझौता किया और अब उसके लिए जरूरी है कि वह अमेरिका में काम करने वाले भारतीय नागरिकों की जीविका की सुरक्षा की व्यवस्था करे। उन्होंने अपने बयान में कहा कि एच वन बी वीजा पर तीन लाख नौ हज़ार नौ सौ छियासी लोग काम कर रहे हैं, जिसमें से पचहत्तर हज़ार लोगों की नौकरी पर खतरा मंडरा रहा है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद द्वारा किए गए एक अध्ययन के अनुसार गंभीर श्वास संक्रमण से पीड़ित कोरोना वायरस संक्रमित कुल 104 मरीजों में से 40 मरीज ऐसे पाए गए जिन्होंने न विदेश यात्रा की थी और न ही वे किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए थे। आईसीएमआर ने 15 फरवरी से 2 अप्रैल के बीच 20 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बावन जिलों में एसएआरआई से पीड़ित 5,911 मरीजों की कोरोना वायरस संक्रमण को लेकर जांच की थी, जिससे यह निष्कर्ष सामने आया है। कोरोना वायरस महामारी से बचाने के लिए योगी सरकार कड़ाई से LOCKDOWN के नियमों का पालन करवा रही है, लेकिन उसके बाद भी लोग नहीं मान रहे हैं। उन पर पुलिस प्रशासन कठोर कार्रवाई भी कर रहा है और जिसके चलते सड़कों पर LOCKDOWN का उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई भी तेजी से की जा रही है। इस कार्रवाई से आठ करोड़ सतासी लाख रुपए का जुर्माना भी लोगों से वसूला जा चुका है। साथ ही विधिक कार्रवाई भी की गई है। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। यही कारण था कि आज भी दस नए मरीज पॉजिटिव पाए जाने के बाद संक्रमितों की संख्या एक सौ अंठानवे हो गई है। बढ़ती संख्या के कारण रेड जोन इलाकों में सख्ती और बढ़ा दी गई है तथा उपराज्यपाल ने कहा है कि रेड जोन इलाकों में पाबंदियां लंबी चलेगी। इसके साथ ही बता दें कि आज बारामूला में सात और कुपवाड़ा में तीन नए मामले सामने आए हैं जो कि पॉजिटिव पाए गए हैं।
इंदौर ने कोरोना के खिलाफ एक बड़ी जंग जीती है। शुक्रवार को इंदौर में 12 कोरोना पॉजिटिव मरीज ठीक होकर अपने घरों के लिए रवाना हुए। नया जीवन पाकर उक्त सभी मरीज बहुत ही खुश दिख रहे थे। कोरोना को हराकर अपने घर लौटने वाले हर एक मरीज ने उनकी सेवा करने वाले चिकित्सकों, नर्सों, प्रशासन के अधिकारियों के प्रति अपना आभार व्यक्त किया है। कश्मीर में सरकारी आदेशों की धज्जियाँ उड़ाने वाले कई मामले सामने आने लगे हैं। शुक्रवार को जुम्मे की नमाज पर कई जगहों पर सामूहिक नमाज अदा करने वालों में से पंद्रह को पुलिस ने हिरासत में ले लिया, लेकिन उन 300 लोगों की तलाश जारी थी जिन्होंने बांदीपोरा में सामूहिक नमाज अदा की थी। इतना जरूर था कि आतंकी के जनाजे में शामिल हुई भीड़ में से करीब दो दर्जन पुलिस के हत्थे चढ़ चुके हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सीमा सुरक्षा बल को निर्देश दिया है कि वह पाकिस्तान और बांग्लादेश से जुड़े देश की सीमाओं, खास तौर से जहां कटीली बार नहीं है, पर निगरानी अपनी बढ़ा दे। मंत्रालय में संयुक्त सचिव पुण्य सलिला श्रीवास्तव ने शुक्रवार को इस आशय की जानकारी देते हुए बताया कि मंत्री ने गुरुवार को दोनों सीमाओं पर सुरक्षा की समीक्षा की और बीएसएफ को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया कि इन सीमाओं से किसी प्रकार का अवमानना न हो। LOCKDOWN का उल्लंघन कर तबलीगी जमात के सदस्यों को शरण देने के मामले में तेरह लोगों के खिलाफ नोएडा के सूरजपुर थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है। पुलिस उपायुक्त हरीश चंद्र ने बताया कि दिल्ली के निजामुद्दीन में आयोजित तबलीगी जमात के कार्यक्रम में भाग लेने के बाद महाराष्ट्र के रहने वाले दस लोग LOCKDOWN के दौरान निजामुद्दीन से भागकर ग्रेटर नोएडा के सूरजपुर में आ गए थे। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि एक मस्जिद के इमामों ने उन्हें मस्जिद में शरण दी थी। साथ ही तबलीगी जमात के सदस्यों को शरण देने वाले इन इमामों की तलाश जारी है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ ने LOCKDOWN के दौरान अंशधारकों को राहत देने के लिए 280 करोड़ रुपए के 1.3 लाख निकासी दावों का निपटान किया है। इन दावों का निपटान नए प्रावधान के तहत किया गया है। सरकारी विमानन कंपनी एयर india के प्रमुख राजीव बंसल ने कहा कि कोरोना वायरस ने कंपनी की पहले से खराब आर्थिक स्थिति को और बिगाड़ दिया है। हालांकि कंपनी किसी तरह से अपना परिचालन जारी रखे हुए। बंसल ने कर्मचारियों को भेजे संदेश में कहा कि महामारी के दौरान राहत व बचाव के लिए विशेष उड़ानें शुरू करने में सभी आवश्यक सुविधाएं मुहैया कराई जाएगी। लुधियाना में एक चोर के कोरोना वायरस संक्रमित पाए जाने के बाद पंजाब पुलिस के सात जवानों और एक न्यायाधीश समेत दस लोगों को घर में पृथक रहने को कहा गया है। पुलिस ने गत सोमवार को फोकल पॉइंट पर एक अन्य शख्स को भी पकड़ा था जो हिरासत से भागने में सफल रहा। कश्मीर के लोगों के लिए यह दोहरी मुसीबत कही जा सकती है कि एक तो कोरोना की दहशत में वो घिरे हैं और दूसरी ओर पाक सेना गोलों की बरसात किए जा रही है। इतना जरूर था कि कुपवाड़ा में शुक्रवार को पाक सेना की भीषण गोलीबारी का जवाब देते हुए भारतीय सेना ने उसके कई बंकरों को नेस्तानाबूद कर दिया था। फिलहाल उस पार पाक सेना के कितने जवान मारे गए हैं, इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है।
पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने शुक्रवार को कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ केंद्र की ओर से राज्यों के लिए तय किए गए पंद्रह हजार करोड़ रुपए का पैकेज नाकाफी है और ऐसे में मोदी सरकार को प्रदेश सरकारों को पर्याप्त वित्तीय मदद देनी चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि 15 अप्रैल से किसानों को फसलों की कटाई के लिए LOCKDOWN में ढील दी जाएगी और इसमें सामाजिक दूरी का ध्यान रखा जाएगा। ICICI Go Digit General Insurance और फ्लिपकार्ट ने शुक्रवार को कहा कि वे साथ मिलकर कोरोना वायरस कोविड 19 के लिए स्वास्थ्य बीमा की पेशकश करेंगे। उन्होंने कहा कि इस पॉलिसी के तहत आसान दवा, अस्पताल में भर्ती होने का खर्च, कमरा या देखभाल का किराया, एम्बुलेंस सहायता और दूरस्थ सलाह का खर्च शामिल है। बयान के मुताबिक इस श्रेणी में दो पॉलिसी की पेशकश की गई है। पहली पॉलिसी की वार्षिक प्रीमियम राशि एक सौ उनसठ रुपये है और इसके तहत ग्राहकों को कोविड 19 की जांच रिपोर्ट के सकारात्मक आते ही पच्चीस हज़ार रुपये का भुगतान किया जाएगा। वहीं दूसरी पॉलिसी की वार्षिक प्रीमियम राशि पाँच सौ ग्यारह रुपये और इसके तहत एक लाख रुपये तक के इलाज की सुविधा दी जाएगी। देश के सबसे अमीर व्यक्ति और रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने कोरोना वायरस के खिलाफ अपना खजाना खोल दिया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज ग्रुप की सामाजिक सेवा संस्था रिलायंस फाउंडेशन ने स्वयंसेवी संगठनों और सामाजिक संस्थाओं के साथ मिलकर एक ही दिन में तेरह लाख लोगों को भोजन के पैकेट एवं राशन वितरित किए। चारों तरफ सन्नाटा, ना आदमी और ना ही आदमी की जात, उस पर कोरोना का संकट। लेकिन एक माँ को अपना लाडला बेटा इतना प्यारा कि उसे लेने के लिए दो या चार किलोमीटर नहीं, चौदह सौ किलोमीटर का सफ़र तय कर लिया, वो भी स्कूटी से। तेलंगाना के निजामाबाद की रहने वाली रजिया बेगम ने LOCKDOWN के कारण आंध्र प्रदेश के नेल्लोर में फंसे अपने बेटे निजामुद्दीन को घर वापस लाने के लिए अपनी स्कूटी से ही निकल पड़ी। तकरीबन 1400 किलोमीटर की दूरी स्कूटी से तय करने के बाद आखिरकार वह अपने बेटे को घर लाने में सफल रही। सरकार ने शुक्रवार को कहा कि भारत में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवा का पर्याप्त भंडार है और घरेलू बाजार में इस दवा की कमी नहीं हो, यह सुनिश्चित करने के लिए हर संभव कदम उठाए जा रहे हैं। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को कोरोना वायरस से संक्रमण का इलाज करने में महत्वपूर्ण व उपयोगी बताया जा रहा है। सामान्य तौर पर मलेरिया के इलाज में इस्तेमाल होने वाली इस दवा का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है। इंदौर शहर के कलेक्टर मनीष सिंह ने इंदौर में मृतकों के बढ़ने की असली वजह बताते हुए कहा कि लोगों ने बीमारी को छिपाया, इसी के चलते मौत का आंकड़ा बढ़ा। इंदौर में अब तक कोरोना से तेईस लोगों की मौत हो चुकी है। उन्होंने बताया कि यदि लोगों ने शुरुआती दौर में ही बीमारी के बारे में बता दिया होता तो शायद यह स्थिति बनती ही नहीं। प्रधानमंत्री narendra modi ने ब्राजील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो और इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू को शुक्रवार को भरोसा दिलाया कि कोरोना वायरस महामारी से मुकाबले में भारत उनका हर संभव सहयोग करेगा। मोदी ने ब्राजील के राष्ट्रपति के ट्वीट का जवाब देते हुए कहा कि इस चुनौतीपूर्ण समय में भारत एवं ब्राजील के बीच साझेदारी जितनी मजबूत हुई है उतने पहले कभी नहीं हुई। भारत इस महामारी के विरुद्ध मानवता के युद्ध में योगदान के लिए प्रतिबद्ध है। कोरोना वायरस के मद्देनजर एक ओर जहां पूरे देश में ट्रेनें बंद है, वहीं दिल्ली से जम्मू के बीच एक स्पेशल ट्रेन चलाई गई। राजधानी दिल्ली से चली यह ट्रेन पानीपत, अंबाला, लुधियाना और पठानकोट होते हुए जम्मू पहुंची। हालांकि इस ट्रेन में कोई यात्री सवार नहीं था, लेकिन ट्रेन में कोरोना से संक्रमण की सामग्री थी।
कोरोना वायरस के कारण देश भर में मरने वालों की संख्या बढ़कर शुक्रवार को एक सौ निन्यानवे हो गई और संक्रमित लोगों की संख्या 6,412 पर पहुंच गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि देश में अभी 5,709 लोग संक्रमित हैं, वहीं 503 लोग स्वस्थ होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं। साथ ही एक व्यक्ति देश छोड़कर चला गया। अमेरिका में कोरोना वायरस संक्रमण के कारण अब तक 16,000 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है और 4.6 लाख से अधिक लोग इससे संक्रमित हैं। इस संक्रमण के कारण अमेरिकी अर्थव्यवस्था पर बहुत बुरा असर पड़ा है और मात्र एक हफ्ते में एक करोड़ साठ लाख लोग बेरोजगार हो गए। तो इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की 25 प्रमुख खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।